हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक नॉर्मल टॉपिक के बारे में, जो कि विंटर का मौसम चल रहा है और इसमें महिलाओं को, बच्चों को काफ़ी प्रॉब्लम होती है। जैसे कि सभी के घर में टाइल्स लगी रहती है तो कुछ लोग घर में स्लीपर पहनते हैं, कुछ नहीं पहनते, कुछ कुछ लोग सॉक्स पहन के रखते हैं। अभी सॉक्स अगर महिलाएँ गृहिणी है, हाउसवाइफ है, तो उनको बार बार ऐसे काम रहते हैं जिसके कारण उनके सॉक्स गीले हो जाते हैं। तो महिलाएँ पूरे दिन में कितने सॉक्स चेंज करेगी? या किसी के घर में स्लीपर पहनना अलाउ होता है, किसी के घर में नहीं होता है। अभी ठंडा मौसम है तो इसके कारण से टाइल्स में आपको इतना ज़्यादा ठंडा लगता है, हमारा पैर रखने की हिम्मत नहीं होती है, क्योंकि टाइल्स अभी सर्दियों के मौसम में बहुत ठंडी है। ऐसे में आ, महिलाओं को तो दिन भर भाग दौड़ काम इतना ज़्यादा रहता है कि वो अपने ऊपर ध्यान नहीं देती हैं। तो इन सर्दियों के मौसम में हमारे जो पैरों में एकदम लाल पड़ जाते हैं हमारे पैर, सूजन आ जाती है, उसमें खुजली भी चलने लगती है। और जैसे ही पेशेंट जैसे कि बेड पे से नीचे पैर रखा तो वो खड़े नहीं हो सकते, पैर में झिनझिनी आने लगती है और साथ ही में उनको इतना तेज़ दर्द हो, होता है और पैरों में सूजन आ जाती है। तो कई बार पेशेंट को इतना ज़्यादा दर्द रहता है कि वो हिल डुल भी नहीं पाते हैं। तो इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं? ऐसी कई सारी होम रेमेडीज़ होती है जिसमें आपको इन सभी चीज़ों में आराम पड़ जाता है। ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा किन महिलाओं को होती है? जिनको सर्दी से एलर्जी है, यानी कि जिनको शीत से बहुत ज़्यादा एलर्जी होती है, जैसे ठंडी हवा में गए तो उनको सर्दी खांसी हो गई, बुखार आ गया, या आपने ज़्यादा ठंडे पानी में काम कर लिया तो सर्दी हो जाती है तुरंत। ऐसी महिलाओं को सर्दी बिल्कुल भी सूट नहीं होती है। तो इसीलिए बोलते हैं कि सर्दियों के मौसम में मोजे बराबर पहने और स्लीपर का बराबर यूज़ करें। अगर आप घर से बाहर जा रहे हैं वॉकिंग करने के लिए या घूमने के लिए तो आप जूते पहनें। अभी अगर आपके पैरों में सूजन आ रही, खुजली भी बहुत ज़्यादा हो रही है, उसमें दर्द भी है, तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं? आपके पैर बिल्कुल लाल पड़ रहे हैं, कई महिलाओं की एड़ियाँ ज़्यादा फट जाती है, उसमें से ब्लड आने लगता है, तो इन सब चीज़ों से आप कैसे बच सकते हैं? ऐसे में आपको क्या करना है, अगर आप बुजुर्ग हैं तो आपको अपने पैरों पे एक तो ज़्यादा लटका के नहीं बैठना है, यानी कि जैसे हम बैठे रहते हैं नॉर्मली बातें करते हैं तो चेयर पे बैठते हैं तो सभी लोग पैर लटका के बैठते हैं, तो ऐसे में आपको पैर नहीं लटकाना है, पैर को आप पाल के फोल्ड करके बैठे या फिर पैर को आप ऐसे लंबे करके बैठे, ना कि लटका करके। अगर आप पैर लटकाएंगे तो ब्लड सर्कुलेशन कम हो जाता है, जिसके कारण नॉर्मल सूजन आने लगती है। डायबिटिक पेशेंट है या जिनको शुगर से रिलेटेड बीमारी है, जिनको ब्लड प्रेशर बढ़ता है, उन महिलाओं को तो नॉर्मल ये प्रॉब्लम होती है कि थोड़ी देर पैर लटका के बैठे तो सूजन आ जाती है।
ऐसे में महिलाएँ उठ करके चलना फिरना सब बहुत मुश्किल हो जाता है महिलाओं के लिए। तो अभी आपको क्या करना है, अगर आपके पैरों में भी खुजली हो रही, पैर लाल पड़ रहे, सूजन आ रही है, तो आपको कि आधी बाल्टी गर्म पानी लेना है, या आप टब में भी ले सकते हैं गर्म पानी। इतना लीजिए कि आपके पैर पूरे डूब जाए, यानी कि पैर के पूरे पंजे डूब जाए। और उसमें आपको दो से तीन चम्मच सेंधा नमक मिला लेना है। अगर आपके पास सेंधा नमक नहीं है तो आप नॉर्मल वाला नमक भी मिला सकते हैं, जो कि हम डेली खाने में यूज़ करते हैं। कोई नई चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं है। हो सके किसी के पास फिटकरी है तो आप फिटकरी का भी एक टुकड़ा डाल सकते हो उसमें। अपने पैरों को उसमें रख के थोड़ी देर बैठे, ताकि नमक और गर्म पानी से क्या होता है, एक तो आपकी सूजन कम हो जाएगी, जो खुजली हो रही वो भी कम पड़ जाएगी, और उसके बाद में लालपन जो आ रहा है वो भी आपका धीरे धीरे चला जाएगा। ये आप दिन में दो बार कर सकते हैं, इससे आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे। ये एक नॉर्मल होम रेमेडी है जिसको आप करके आसानी से आराम पा सकते हैं। गर्म पानी में पैर रखने से आपका ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाएगा, कोई इन्फेक्शन का भी चांस नहीं रहेगा। दूसरी रेमेडी के बारे में अगर हम बात करें तो आपको क्या करना है कि एक कटोरी में सरसों का तेल ले लेना है, जिसे कि आप आधी कटोरी ले सकते हैं। उसमें आपको पाँच लहसुन की कलियाँ छील के डाल लेना है, कच्ची लहसुन की कलियाँ। उसको आपको अच्छा गर्म करना है। उसको गर्म इतना करना है कि जो लहसुन की कलियाँ है वो एकदम काली पड़ जाए। ये रेमेडी आपको नाइट में भी यूज़ कर सकते हैं और दिन में दो से तीन बार आप यूज़ कर सकते हैं। अभी आपको करना क्या है, जो तेल आपने गर्म किया है लहसुन डाल करके, उसको आपको अपने बेड पे या सोफे पे जहाँ भी आपको बैठना है बैठ के अपने पैरों पे अच्छे से मालिश करें। ऐसे जैसे ये हमारा पैर है, हमने ऑयल ले लिया और ऐसे करके आप हल्के हाथों से मसाज कर रहे हैं। ये उंगलियों के बीच में भी ऐसे जाना चाहिए, पैर के तलवों में भी आप लगा सकते हैं और पाँच से सात मिनट ऐसे मसाज करना है। उससे क्या होगा कि आपकी जो सूजन है, दर्द है और आपको स्पेशली जो खुजली हो रही है, शीत के कारण अगर आपको खुजली हो रही है तो आपका सरसों का तेल और लहसुन दोनों गर्म चीज़ होती है, तो ये आपकी खुजली को यानी कि जो शीत बना रहा है उसको ये ठीक करता है, कम करता है उसके इफ़ेक्ट को, गर्मी लाता है पैरों में। तो आपको ये करना है और इसके बाद में ओढ़ के सो जाना है। स्पेशली आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है कि आपको एक तो बहुत ठंडी चीज़ें नहीं खाना है, बहुत खट्टी चीज़ें भी नहीं खाना है। घर में आप स्लीपर पहन के रखें, मोजे पहन के रखें, अगर आप बाहर जा रहे हैं तो जूते पहन के रखें। घर में भी आप जूते पहन सकते हो, जूतियाँ पहन सकते हैं, जो आप लोगों को कंफर्टेबल लगता है वो आप कर सकते हो।
ये होम रेमेडी करने के बाद भी अगर आपको आराम नहीं मिलता है तो फिर आपको डॉक्टरी सलाह की ज़रूरत है। आपकी कंडीशन को देख के मेडिसिन से देते हैं डॉक्टर, कुछ क्रीम देते हैं, लोशन देते हैं ताकि वो लगाए, उससे आपको जल्दी से रिलीफ मिल जाए। पर डॉक्टर के पास जाने से पहले आप ये चीज़ें ज़रूर करके देखें तो हो सकता है कि आपको डॉक्टर के पास जाना ही ना पड़े। हमारा ये वीडियो देखते समय आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट्स करके आप हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।